नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात करने जा रहे हैं उन लड़कों से शादी कभी ना करें जिनमें दिखे आपको ये सात बातें। अगर शादी से पहले आपको लड़के के साथ डेट पर जाने या फिर उसे करीब से जानने का मौका मिले तो आप भूल कर भी इस मौके को हाथ से ना जाने दें। आपके लिए ये वो खास मौका होता है जब आप अपने जीवन साथी के बारे में काफ़ी हद तक जान सकती हैं और उसकी अच्छी बुरी आदतों को पहचान सकती हैं। ये लाजमी है कि आपको लड़के से मुलाकात के दौरान इस बात की चिंता अवश्य सताएगी कि उसके साथ आपका जीवन भर का रिश्ता सही तरीके से चलेगा या नहीं चलेगा। ये बात निर्भर करती है उनके अंदर के इन सात बातों के ऊपर, जो आज हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं। अगर ये सात बातें आपको उनमें नजर आए तो आप बिल्कुल उन्हें नज़रअंदाज कर दें, वरना आपको ज़िंदगी भर पछताना पड़ सकता है। बातें जो आपको लड़के से शादी करने की गलती से बचा सकता है वो इस प्रकार से है। जब बात बात पर गुस्सा आए, कुछ ऐसे पुरुष भी होते हैं जो अपनी पार्टनर को कंट्रोल में रखने की कोशिश करते हैं। ऐसे में अगर लड़कियां उनकी मर्जी के खिलाफ कुछ करती हैं तो वो गुस्से में आ जाते हैं। अगर बार बार लड़के को आपकी किसी भी बात पर गुस्सा आ जाए तो ऐसे गुस्सेल आदमी के साथ ज़िंदगी बिताने से बेहतर है उससे आप दूरी बना लें और शादी से इनकार कर दें। जब आपकी सोच को बदलने की कोशिश करें, लड़के से मुलाकात के दौरान आप उससे किसी भी बात को लेकर बहस करना शुरू कर दें और ये देखें कि वो आपकी बातों पर किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। आपकी बात को शांति से सुनने के बजाय अगर वो आपकी सोच को ही बदलने की कोशिश करने लगे तो ऐसे आदमी के साथ ज़िंदगी बिताने से पहले आप अवश्य एक बार सोच लें। यह देखें कि वो कितना धैर्यवान है। शादी के रिश्ते में किसी एक पार्टनर का धैर्यवान होना बेहद ज़रूरी होता है। अगर दोनों को जल्दी गुस्सा आता है तो यह रिश्ता लंबे टाइम तक नहीं चल पाता और चलता भी है तो इस प्रकार से कि घर में हर समय कलह का वातावरण बना रहता है। ऐसे में अगर आप शादी से पहले लड़के से मिलती हैं तो फिर उसके धैर्य की जांच अवश्य कर लें। ये देखें कि उसे कितनी जल्दी गुस्सा आता है और वो कितनी जल्दी नॉर्मल होता है। अपने मोबाइल फ़ोन से करें उसकी जांच। लड़के को अच्छी तरह से परखने के लिए अपना मोबाइल एक दिन के लिए बंद करके देखें, दूसरे दिन ऑन करें और ये देखें कि उसने कितनी कॉल या मैसेज किए हैं। अगर उसने एक भी मैसेज या कॉल नहीं किया तो वो आपकी बिल्कुल केयर नहीं करता। अगर बहुत से मैसेज या कॉल्स हैं तो आप पर शक करता है। अगर लिमिट में कॉल्स और मैसेज हैं तो आप समझ जाइए कि यही आपके लिए सही जीवन साथी है।
ऐसे जाने उसे आप पर भरोसा है या नहीं। लड़के को आप पर कितना भरोसा है, ये जानने के लिए मुलाकात के दौरान लड़के से एक बार यह कहकर देखिए कि आपने किसी कारणवश एक रात अपने एक दोस्त के घर रात भर समय गुजारा। ऐसा कहने पर अगर उसके चेहरे पर हाव भाव बदल जाते हैं तो समझ लीजिए कि उससे आप पर विश्वास नहीं। उसके सामने करें दूसरे मर्दों की तारीफ। शादी से पहले लड़के से मुलाकात के दौरान उसके सामने किसी और मर्द की तारीफ करके देखिए। दूसरे मर्द की तारीफ सुनकर अगर उसे गुस्सा आ जाता है तो समझ लीजिए कि वो कितना ज़्यादा पॉजिटिव है और इससे आप उसकी मानसिकता को भी बेहतर तरीके से समझ पाएंगी। एक्स के बारे में बात करके देखें। लड़के को परखने का सबसे बेहतर तरीका है कि आप उससे ये कहकर देखें कि आपका एक पास्ट था और अभी तक आप उसे भुला नहीं पाई हैं। आपकी इस बात को सुनकर अगर उसके चेहरे के हाव भाव बदल जाएं तो फिर ये समझ लीजिए कि वो छोटी सी बात को लेकर भी आप पर शक रख सकता है। ये बातें जो आपको लड़के से शादी करने की गलती से बचा सकती। शादी का लड्डू खाने के बाद पछताने से कहीं ज़्यादा बेहतर है कि शादी से पहले लड़की के बारे में या लड़के के बारे में अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लेना चाहिए, जिससे कि जीवन भर का जो कष्टमय सफ़र है वो हम दूर कर सकें।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।